Hi everyone, so welcome to this new class. So आज की क्लास में हम और भी एडवांस चीज़ें सीखने वाले हैं। I am really thankful to Ravi and Priya कि आप लोगों ने ऑलरेडी अपनी वेबसाइट बनाना स्टार्ट कर दिया है। Uh, इन दोनों ने हालांकि बहुत ज़्यादा व्हाट्सएप पे मुझसे चैटिंग भी करी है and they have also called me regarding the queries. So दो क्लासेस ही अभी तक हुई हैं और दो क्लासेस में इन लोगों ने अपनी वेबसाइट वगैरह बनाना स्टार्ट किया है। एंड रवि, मैं आपकी साइट से बहुत ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ क्योंकि आपने जितना काम किया है एज अ बिगिनर, आपको कोई भी नॉलेज वगैरह नहीं था, उसके बाद भी आप अपनी WordPress वेबसाइट स्टार्ट कर चुके हो। That is really impressive. So इसी तरह से काम करते रहिए, WordPress इसी तरह से वर्क करता है और जितने भी मार्केट में वेबसाइट डेवलपर्स हैं वो सब ऑलमोस्ट सेम मैकेनिज्म यूज़ करते हैं, ठीक है। तो थैंक यू सो मच। और जितने भी अदर लोग हैं जिन्होंने अभी तक वेबसाइट डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं किया है, कर दो स्टार्ट, क्योंकि ये बहुत ईजी है और आपका करियर सेट हो जाएगा, ठीक है। तो आज की क्लास में बेसिकली हम क्या क्या कवर अप करने वाले हैं, मैंने यहाँ पे सिलेबस ऑलरेडी बना रखा है। सो, आज हमारे पास टोटल छः पॉइंट्स हैं कवर अप करने के लिए। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि हम नेविगेशन मेन्यूज़ कैसे क्रिएट करेंगे। कल हमने यहाँ पे नेविगेशन मेन्यूज़ नहीं क्रिएट किए थे। सो, इस टाइप के नेविगेशन मेन्यूज़ हम क्रिएट करेंगे। नेविगेशन मेन्यूज़ आपको एक स्पेसिफिक पेज के ऊपर लेके जाते हैं। जैसे मैं अगर अबाउट पे क्लिक करूंगा तो मैं स्पेसिफिकली अबाउट पेज के ऊपर जंप कर जाता हूँ, ठीक है। तो इस टाइप के नेविगेशन मेन्यूज़ हम कैसे बनाएंगे वो बताऊँगा मैं। इसके बाद क्लिक टू कॉल बटन, ये क्लिक टू कॉल बटन है, यानी जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा तो डायरेक्टली कॉलिंग की एप्लीकेशन ओपन हो जाती है। ये मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके बाद we are going to create the custom footer. ये है कस्टम फुटर, आप देख सकते हो यहाँ से पूरा कस्टम फुटर स्टार्ट होता है और यहाँ पे एंड हो जाता है। सो, इस टाइप का कस्टम फुटर आज हम क्रिएट करने वाले हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास shaped divider. Shaped divider is really a very impressive thing. जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये है शेप्ड डिवाइडर। देखो दो सेक्शंस डिवाइडेड हैं और ये इस टाइप की वेव्स यानी कुछ समंदर टाइप की लहरें जा रही हैं। तो आप ऐसा डिवाइडर लगा सकते हो या फिर ये माउंटेन्स टाइप का क्लाउडी टाइप का है, ऐसा लगा सकते हो। तो बहुत तरह के शेप्ड डिवाइडर्स होते हैं, मैं आपको सारी चीज़ें आज दिखाऊंगा। Then after animations, I know आप में से बहुत सारे लोग एनिमेशंस का वेट कर रहे हो। मेरे पास चैट में भी मैसेजेस आए थे, व्हाट्सएप पे भी मैसेजेस आपके आए हैं कि सर एनिमेशन वगैरह किस तरह से लगाएंगे। तो आज की क्लास में हम एनिमेशन कवर अप करने वाले हैं, ठीक है। प्लीज़ एक बार चैट बॉक्स में हाई लिख दीजिए so that I can know कि चैट बॉक्स आज भी प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। Please type hi. Amazing amazing, that's really amazing, ठीक है। आ, आप प्रेजेंट माइंड से यहाँ पे बैठो। एक बार फिर से मैं एक लाइन रिपीट करूंगा, मोबाइल फ़ोन बिल्कुल साइलेंट करके साइड में रख दो, क्योंकि आज की क्लास फिर से एक से सवा घंटे की होने वाली है और इसमें हम एडवांस चीज़ें कवर अप करेंगे, ठीक है। और याद करते रहिए, लर्निंग करते रहिए, जितना लर्न करोगे उतना आप अर्न करोगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, कुछ और सिलेबस भी हमारे पास बचा हुआ था व्हाट्सएप चैट का, तो ये वाला व्हाट्सएप चैट का फीचर है, आज हम ये भी लगाने वाले हैं, ठीक है। तो चलो अपनी वेबसाइट में चलते हैं पहले तो। अब ये हमारी वेबसाइट आ गई है। अब नेविगेशन मेन्यूज़ हमें बनाने हैं, ठीक है।
नेविगेशन मेन्यूज़ बनाने के पहले आपको पेजेस क्रिएट करने होते हैं, क्योंकि नेविगेशन मेन्यूज़ में पेजेस का लिंक ही तो आता है। अगर पेजेस ही नहीं होंगे तो लिंक आप किसका बनाओगे? तो हम अपने बैकएंड में चलते हैं। बैकएंड के लिए फिर से मैं आपको रिमाइंड करवा देता हूँ, डोमेन नेम के बाद फॉरवर्ड स्लैश लगाना होता है, फिर हम टाइप करते हैं डब्ल्यू पी माइनस एडमिन। जैसे ही आप इसको एंटर करोगे तो आपसे यूज़र नेम और पासवर्ड मांगा जाएगा। WordPress का यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर कर देना और आप WordPress के डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाओगे, ठीक है। सो यहाँ पर हमें सबसे पहले क्रिएट करना होता है पेजेस को। तो आप ऑल पेजेस में चलो, पहले हम देख लेते हैं कौन-कौन से पेजेस यहाँ पे बने हुए हैं। तो देखिए होम नाम का पेज हमने बनाया था सबसे पहली क्लास में, इसके बाद कॉन्टैक्ट नाम का पेज हमने बना रखा है। जब आप WordPress को फर्स्ट टाइम इंस्टॉल करोगे तो WordPress आपको दो पेजेस ऑटोमेटिकली क्रिएट करके देता है। एक होता है प्राइवेसी पॉलिसी और दूसरा होता है सैम्पल पेज। सो इन दोनों पेजेस को फिलहाल हम डिलीट कर देते हैं क्योंकि ये पेजेस हमने क्रिएट नहीं किए हैं। So let's delete them. Okay, जैसे आप डिलीट करोगे यहाँ पे ट्रैश में चले जाते हैं, ट्रैश नाम का एक फोल्डर ऑटोमेटिकली बन जाता है, ठीक है। इसे नो थैंक्स कर देते हैं क्योंकि मैसेज बार बार आपके सामने आता रहेगा। ऑलराइट, अब होम और कॉन्टैक्ट तो बना हुआ है। अब इसके बाद नया पेज क्रिएट करने के लिए आप ऐड न्यू पे क्लिक करो। तो यहाँ पर हम अबाउट का पेज क्रिएट करने वाले हैं और एक मैं सर्विसेज का पेज क्रिएट करूँगा, ठीक है। पेज पे कंटेंट वगैरह हम कुछ, कुछ नहीं पुट करने वाले हैं, वो आप खुद से पुट करना। मैंने आपको मैकेनिज्म बता दिया है, जैसे एलिमेंटर होम पेज पे वर्क कर रहा था वैसे ही सारे अदर पेजेस पे भी वर्क करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं अबाउट अस और यहाँ पे सारी सेटिंग आपको सेम करनी होती है। साइड बार में नो साइड बार करना है और कंटेंट लेआउट में फुल विद स्ट्रेच्ड, टाइटल को हाइड कर दो, ब्रेड क्रम्ब हाइड करो, फीचर्ड इमेज को हाइड करो and then publish. Okay, so about page बन गया, पब्लिश हो चुका है। एक ब्लैंक पेज हमने बनाया है। वापस जाने के लिए आपको इस WordPress पे क्लिक करना होता है। ये WordPress का बेसिकली आइकन है, इस पर आप क्लिक कर दो। इसे हम WordPress का लोगो भी कह सकते हैं, ठीक है। अबाउट अस नाम का पेज बन गया। इसके बाद आप फिर से ऐड न्यू पे क्लिक करो, एक नया पेज और बनाते हैं जिसका नाम होगा सर्विसेज का पेज, ठीक है। तो हम लिख देते हैं यहाँ पे services. Same setting we have to repeat again, no side bar, full with stretched, title, bread crumb, featured image को डिसेबल करके हमने इस पेज को कर दिया है पब्लिश। ओके, वापस चलते हैं। अब यहाँ पे एक छोटा सा डिफरेंस मैं आपको और समझा देता हूँ। देखो चारों पेजेस हमने क्रिएट किए हैं, लेकिन होम के आगे एलिमेंटर लिख के आ रहा है, कॉन्टैक्ट के आगे एलिमेंटर लिख करके आ रहा है, बट इन दोनों के सामने एलिमेंटर नहीं लिखा है। रीज़न क्या हो सकता है? रीज़न ये है, हमने होम नाम का जब पेज बनाया था तो उस पेज को हमने एलिमेंटर की हेल्प से कंटेंट उस पेज पर क्रिएट कर लिया है। तो जो भी पेज आप एलिमेंटर की हेल्प से एडिट कर चुके होगे उस पेज के आगे एलिमेंटर लिख करके आ जाएगा। कॉन्टैक्ट पेज भी हमने एलिमेंटर की हेल्प से बनाया है तो एलिमेंटर लिख के आ रहा है, बट अबाउट पेज और सर्विसेज पेज पे अभी तक एलिमेंटर को हमने लोड नहीं किया है, सो एलिमेंटर नहीं लिख रहा है। जैसे ही आप एलिमेंटर की हेल्प से इसको एडिट करोगे तो एलिमेंटर इसके सामने भी लिख करके आ जाएगा, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज यहाँ पे नहीं होना है।
ऑल राइट, अब चार पेजेस देखिए हमने क्रिएट कर लिए हैं। अब बारी आती है मेन्यू बनाने की, इसे हम कहते हैं नेविगेशन मेन्यूज़। तो ये मेन्यू कैसे बनते हैं, सबसे पहले आपको चलना होता है अपीयरेंस में और यहाँ पर आपको एक फोर्थ ऑप्शन मिलेगा मेन्यूज़, इस पर आप क्लिक कर लो। ओके, तो देखिए मेन्यूज़ की स्क्रीन यहाँ पे लोड हो गई है। अब इस बॉक्स के अंदर आपको मेन्यू का नाम देना होता है, आप कुछ भी नाम दे सकते हो, जैसे कि मैं दे देता हूँ मेन मेन्यू। ठीक है, ये नाम सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए होता है, जो चाहो वो आप यहाँ पे नाम दे दो। अब हर एक थीम का एक डिस्प्ले लोकेशन होता है, जैसे ये एस्ट्रा थीम हम यूज़ कर रहे हैं तो एस्ट्रा थीम के डिस्प्ले लोकेशन यहाँ पे पांच हैं, primary menu, secondary menu, off canvas menu, logged in menu and footer menu. यानी ये पांच ऐसी फिक्स जगह हैं एस्ट्रा थीम में जहाँ पे आप मेन्यूज़ को डिस्प्ले करवा सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखोगे तो पेजेस और ये पोस्ट वगैरह जितना भी है सब डिसेबल है। देखो कोई भी एलिमेंट अभी इनेबल नहीं है यहाँ पे ना, ये ब्लर टाइप का दिख रहा है। तो सबसे पहला स्टेप होता है हमें मेन्यू नाम यहाँ पे एंटर करना होता है और फिर यहाँ पे क्रिएट मेन्यू पे क्लिक करेंगे। तो बेसिकली होगा क्या, मेन मेन्यू नाम का एक मेन्यूज़ का ग्रुप बन जाता है। तो मेन मेन्यू उसका नाम है, किसके, मेन्यूज़ के ग्रुप का नाम है। जैसे ही देखिए ये क्रिएट हो जाएगा, इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे सारे पेजेस इनेबल हो जाते हैं। देखो ये सेक्शन इनेबल हो गया। अब इसके बाद पेजेस के अंदर आपको जाना होता है व्यू ऑल पर। जितने भी पेजेस हमने अभी तक बना रखे हैं वो सारे पेजेस यहाँ पे दिखाई देंगे, जैसे होम्स, अबाउट अस, कॉन्टैक्ट, दो दो बार होम आ रहा है। होता क्या है बेसिकली, WordPress अपनी तरफ से एक होम पेज ऑटोमेटिकली डिस्प्ले करवाता है। अब हमें मालूम कैसे चलेगा कि ये वाला हमारा होम है या ये वाला हमारा होम है? ऑब्वियस सी बात है, हमने अपने वाले होम को एलिमेंटर से एडिट कर रखा है, यानी ये वाला हमारा होम पेज है जो हमने क्रिएट किया था। तो जितने भी पेजेस आपको मेन्यू में दिखाने हैं वो सारे पेजेस आप यहाँ से सेलेक्ट कर लो। तो मैं चारों पेजेस को सेलेक्ट करूँगा, फिर ऐड टू मेन्यू पे आप क्लिक कर लो। तो चारों पेजेस राइट हैंड साइड पे आ गए। इतना आपको समझ में आ रहा है अभी तक? चैट बॉक्स में बताइए अगर कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है, आप चैट बॉक्स में अपनी क्वेरी को ड्रॉप कर सकते हो। भले मैं you know आपसे बात कर रहा हूँ, इस ट्यूटोरियल को, इस पूरे वेबिनार को मैं रन कर रहा हूँ, तो हो सकता है मैं आपको चैट बॉक्स में रिप्लाई ना करूँ, बट मेरी टीम यहाँ पे बैठी है जो आपको चैट बॉक्स में रिप्लाई लाइव करती जाएगी। ठीक है, तो जो भी क्वेरी क्वेश्चन है या कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आप चैट बॉक्स में अपने मैसेज को ड्रॉप करते चलो। तो I hope कि इतना एटलीस्ट आपको समझ में आ रहा होगा कि मेन्यू कैसे क्रिएट करते हैं। अब ये चारों मेन्यूज़ हमारे पास आ गए। अब इसके बाद दूसरा ऑप्शन क्या होता है, एक बार आप इसको सेव कर लो। पहले सेव मेन्यू हमने कर लिया, ठीक है, ये हमने सेव मेन्यू कर लिया। अब कोई इशू नहीं है, हम फ्रंट पेज पे चलते हैं, एक बार इसको रिफ्रेश करके देखते हैं। देखिए मेन्यू यहाँ पर नहीं आए। रीज़न क्या है, हमने कल की क्लास में क्या किया था, बेसिकली एलिमेंटर की हेल्प से एक कस्टम हेडर बनाया था। तो ये हेडर तो हमने बना लिया था, बट इसमें हमने मेन्यू वाला विजेट नहीं रखा था and that is the reason कि यहाँ पे मेन्यूज़ डिस्प्ले नहीं हो रहे हैं। बैकएंड में मेन्यूज़ बन चुके हैं बट यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हो रहे हैं। तो एक काम करते हैं, अब एडिटिंग मोड खोलते हैं किसका, कस्टम हेडर का। तो टेम्पलेट्स में चलो, मैं इसको एक न्यू टैब में ओपन करूँगा। मेन्यूज़ वाला सेक्शन को भी ओपन रखते हैं, ठीक है। मेन्यूज़ वाला पेज ऑलरेडी ओपनड है। थीम बिल्डर हमने खोल लिया, ये था माई कस्टम हेडर। तो आप एडिट विद एलिमेंटर पे क्लिक करो तो एलिमेंटर की एडिटिंग स्क्रीन ओपन हो जाएगी, किसकी, कस्टम हेडर की, ठीक है। देखिए कस्टम हेडर की स्क्रीन यहाँ पे लोड होने लगी है। Okay, so we just need to wait for a couple of seconds. ये पूरा लॉजिक आप समझ लेना और कहीं भी कंफ्यूजन हो अब डायरेक्टली मुझे कॉल कर लेना, या चैट बॉक्स में अपने मैसेज को ड्रॉप कर दो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सेक्शन आ गया। अब मेन्यू को डिस्प्ले करवाने के लिए हमें बेसिकली क्या करना होता है, इस वाले बॉक्स में पहले आप प्लस पे क्लिक करो और यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड पे देखिए विजेट मिलेगा नैव मेन्यू, इसे आप ड्रॉप कर दो। तो ये विजेट मेन्यूज़ को डिस्प्ले करवाने के काम आता है। जैसे ही आप इसको यहाँ ड्रॉप करोगे, लेफ्ट हैंड साइड पे नेविगेशन मेन्यू की सेटिंग्स ओपन होती हैं। अब आपसे ये पूछेगा लेआउट में कि कौन सा मेन्यू डिस्प्ले करवाना है, तो ऑब्वियस सी बात है हमने मेन मेन्यू नाम का एक मेन्यू ग्रुप बनाया था, वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली देखिए सेट हो गया है, तो उसके मेन्यूज़ भी यहाँ पे डिस्प्ले हो गए। आगे about us, contact, home and services. इसके बाद आप इसे अपडेट कर दो। जैसे ही आप अपडेट करोगे, ओके, अब रिफ्रेश करके हम एक बार देख लेते हैं अपने होम पेज को। देखिए मेन्यूज़ यहाँ पे आ गए, ठीक है। इस तरह से हम मेन्यूज़ को यहाँ पे क्रिएट करते हैं। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, होम मेन्यू पहले आना चाहिए, अबाउट अस बाद में, फिर सर्विसेज आना चाहिए एंड फिर कॉन्टैक्ट आना चाहिए। यानी कि मेन्यूज़ की रीऑर्डरिंग कैसे करते हैं, तो बहुत सिंपल होता है। आप मेन्यूज़ वाले पेज पे चलो, अपीयरेंस में मेन्यूज़ में, यहाँ पर अगर आपको होम को सबसे पहले दिखाना है तो सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो। ये ड्रैग करके हम ऊपर ले गए, होम सबसे ऊपर आ गया। अबाउट अस सेकेंड पोजीशन पे है, सर्विसेज को थर्ड पे दिखाना है तो सर्विसेज को भी आप उठा के ऐसे ही रख दो, ठीक है। होम, अबाउट, सर्विसेज, कॉन्टैक्ट, मतलब ऑर्डर यहाँ पे अरेंज हो चुका है। इसके बाद आप सेव मेन्यू पे क्लिक कर दो। जैसे ही यहाँ पे आप सेव मेन्यू पे क्लिक करोगे, इसके बाद आपको एलिमेंटर में कुछ नहीं करना पड़ेगा क्योंकि हमने ऑर्डर मेन्यू में जाके के चेंज किया हुआ है, ठीक है। तो आप इसको होम पेज रिफ्रेश कर लीजिए और देखिए ऑर्डर यहाँ पे चेंज हो जाएगा। आ गया home, about us, services and then contact. अब दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, इस टाइप का बनाना है, यानी जो भी एक्टिव पेज होगा उसके ऊपर ये फ्रेम्ड टाइप बन के आना चाहिए। तो ये सेटिंग आपको एलिमेंटर की एडिटिंग स्क्रीन में ही मिलेगी। तो माई कस्टम हेडर वाले स्क्रीन में चलते हैं। ये मेन्यूज़ की सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपेंड है। सबसे पहले तो अलाइनमेंट कर लो सेंटर, ताकि ये मेन्यू अपने कॉलम में सेंटर में अलाइन हो जाएंगे। अभी लेफ्ट में अलाइन है तो यहाँ से आप कर लो ये है सेंटर, देखिए बीचों बीच में आ गए। इसके बाद यहाँ पे आ रहा है लेआउट हॉरिजॉन्टल, इसको आपको हॉरिजॉन्टल ही रखना है। देन पॉइंटर, पॉइंटर में यहाँ पे आप कर लो फ्रेम्ड, तो जो भी एक्टिव पेज होगा उसके ऊपर फ्रेम बन करके आएगा। देखिए फ्रेम ऐसे आ रहा है बन के, ठीक है।
फ्रेम का कलर भी आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। स्टाइल में हम जा करके यहाँ पे कलर के सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि मेन मेन्यू यहाँ पे दिया हुआ है, फिर ड्रॉप डाउन का, तो ये सारे आप यहाँ पे चेक कर लेना। फिलहाल मैं टेक्स्ट कलर को कर देता हूँ यहाँ पे डार्क ब्लैक, ठीक है। और एक्टिव में जाओ। अब एक्टिव का मतलब क्या होता है? एक्टिव का मतलब जो पेज करंट में एक्टिव है। देखिए अभी होम नाम का ये पेज है जो एक्टिव है, तो होम के नीचे लाइन बन के आ रही थी। तो जो भी एक्टिव पेज होगा उसमें पॉइंटर का कलर क्या होना चाहिए, हम उसे कर देते हैं यहाँ पे ब्लैक, और टेक्स्ट का कलर कर देते हैं ब्लैक, दोनों ब्लैक ही रहेंगे। या फिर एक काम कर सकते हैं, पॉइंटर कलर हम कर देंगे ब्लू टाइप का। Okay, let's make it something like this, ठीक है। अपडेट कर दो अब आप यहाँ से। तो अब क्या होगा, हम अपने होम पेज के बार रिफ्रेश कर लेते हैं, क्योंकि चेंजेस आपको रिफ्रेश करने के बाद ही समझ में आएंगे। देखिए होम पे आ गया, फ्रेम बन के आ रहा है। इसी तरह से अबाउट पे ये होवर हो गया, फिर ये सर्विसेज हो गया, एंड then contact. अगर आप कॉन्टैक्ट पेज पे क्लिक करोगे तो कॉन्टैक्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब इसके ऊपर एक्टिव में फ्रेम बन के आने लग गया। तो इस तरह से आप नेविगेशन मेन्यूज़ को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। I hope इतना आपको समझ में आया होगा। अगर मेन्यूज़ में कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आप चैट बॉक्स में प्लीज़ टाइप कर दीजिए। कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी है आप चैट बॉक्स में टाइप कीजिए। नाइस, ठीक है। जितनी भी क्वेरीज आपकी आ रही हैं और जितने भी लोगों को क्वेश्चंस वगैरह हैं तो मेरी टीम आपको यहाँ पे रिस्पॉन्ड करेगी। और ऑन कॉल अगर आपको सपोर्ट लेना है तो आप मुझे कॉल कर लेना या व्हाट्सएप कर लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास टास्क क्या है, क्लिक टू कॉल बटन। अब इस बटन को हमें क्लिक टू कॉल बनाना है, यानी कि कोई भी यूज़र जब इस बटन को क्लिक करे तो डायरेक्टली मेरा मोबाइल नंबर डायल हो जाना चाहिए उस बंदे के डिवाइस की कॉलिंग एप्लीकेशन पे। ये कैसे होता है, आप एलिमेंटर में चलो, सबसे पहले इस बटन की सेटिंग में जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, लिंक में आपको पुट करना पड़ेगा टी ई एल, स्मॉल लेटर में आएगा टी ई एल, फिर कॉलन सिंबल लगाओ, जो दो डॉट्स होते हैं उसे कॉलन सिंबल कहते हैं, और फिर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर दो विद कंट्री कोड। तो यहाँ पे हम डायल करेंगे plus nine one seven triple zero four five zero four eight one, ठीक है। तो ये हो गया क्लिक टू कॉल के लिए। इतना सा आपको एक लाइन ऑफ कोड लिखना होता है, कोड भी नहीं है ये, एक छोटा सेंटेंस है। टी ई एल मतलब telephone, then colon and then phone number with country code. इसके बाद आप अपडेट कर दीजिए, बस इतना ही करना होता है और ये बटन आपका क्लिक टू कॉल बटन बन चुका है। मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ एक बार। होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। Okay, now let's click on this button. देखिए बन गया click to call. Choose application में जैसे हम क्लिक करेंगे तो फिलहाल मेरे लैपटॉप में स्काइप एक डिफ़ॉल्ट कॉलिंग एप्लीकेशन है, दैट्स वाई यहाँ पे स्काइप दिखा रहा है। अगर कोई और सा एप्लीकेशन होगा तो वो यहाँ पे दिखाएगा। तो इस तरह से आप क्लिक टू कॉल को भी यहाँ पे सेट कर सकते हो। अब थर्ड चीज़, कॉन्टैक्ट का हमने बटन बनाया था बट इस कॉन्टैक्ट को हमने किसी भी पेज से लिंक नहीं करवाया। तो अब इस बटन को बेसिकली हमें कॉन्टैक्ट पेज से लिंक करवाना है। तो कॉन्टैक्ट पेज का आपको लिंक कहाँ से मिलेगा? देखिए ये कॉन्टैक्ट पेज हमने बना रखा है, मेन्यू बना हुआ है, इस पर राइट क्लिक करो और यहाँ पे आ जाएगा कॉपी लिंक, इसे कॉपी कर लो। यानी हमने कॉन्टैक्ट पेज का जो स्पेसिफिक लिंक होता है उसे कॉपी कर लिया। अब उस लिंक को इस बटन में सेट कर दो। तो कस्टम हेडर में हमने ये बटन बनाया था, इसकी सेटिंग में चलते हैं और यहाँ लिंक वाले बॉक्स में फ़िलहाल हैशटैग पड़ा था, इसे हटा करके हम पेस्ट करेंगे कॉन्टैक्ट पेज का लिंक। तो ये कॉन्टैक्ट पेज का लिंक था, अपडेट कर दीजिए। अब इतना समझ में आ रहा है आपको? अभी कोई क्वेरी या क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। हाँ, गूगल क्रोम ब्राउज़र में कॉन्टैक्ट पेज लिंक वगैरह आ सकता है, मतलब टेक्स्ट थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है, ठीक है, बट लिंक आपको ऐसे ही कॉपी करना होता है। अब एक बार फिर से हम होम पेज को अपने रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, होम पेज रिफ्रेश हो गया। अब कॉन्टैक्ट वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे और हमें चेक करना है कॉन्टैक्ट पेज ओपन होता है या नहीं। देखिए कॉन्टैक्ट पेज ओपन हो गया ना, यानी कि हमने बटन पे भी कॉन्टैक्ट पेज का लिंक सेट कर दिया है। तो इसी तरह से आपको ये सारी चीज़ें, मतलब ओवरऑल ये गेम पूरा इसी तरह से वर्क करता है। बहुत ईजी है एलिमेंटर में। अब हम अपना नेक्स्ट टास्क देख लेते हैं। नेक्स्ट टास्क है कस्टम फुटर। अब ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैसे हमने कस्टम हेडर बनाया था उसी तरह से हमें कस्टम फुटर भी क्रिएट करना है। सबसे नीचे वाला सेक्शन आएगा। तो कस्टम फुटर हम कैसे क्रिएट करते हैं वो आज की क्लास में मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। कल हमने कस्टम हेडर बनाया था, तो पहले तो आप डैशबोर्ड में चलो। ओके, अब टेम्पलेट्स के अंदर आपको क्लिक करना होता है थीम बिल्डर। सेम प्रोसेस है जो कस्टम हेडर के लिए हमने यूज़ की थी। यहाँ पे आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना होता है। अब this time you have to select footer. पहले हमने हेडर सेलेक्ट किया था क्योंकि हम हेडर बना रहे थे, अब हमें सेलेक्ट करना होगा फुटर। और यहाँ पे आप फुटर कुछ भी नाम दे दो, लाइक माई कस्टम फुटर, कुछ भी नाम दे सकते हो। फिर क्रिएट टेम्पलेट पे आप क्लिक करो। इसके बाद फिर से एलिमेंटर स्क्रीन लोड हो जाएगी और आपको सिंपली सेक्शंस और विजेट्स लेकर के पूरा का पूरा फुटर क्रिएट करना होता है। इस पॉपअप को बंद कर देना। स्क्रॉल डाउन करोगे, ये आ गया प्लस का सिंबल। सेम एलिमेंटर स्क्रीन है, पहले प्लस पे क्लिक करो, फिर एक सेक्शन ले लो। अब यहाँ पे हम चलते हैं मेरी वेबसाइट पे पहले और देखते हैं फुटर मैंने कैसे क्रिएट किया है। तो सबसे पहले ये एक सेक्शन ले लेंगे जिसका बैकग्राउंड कलर कुछ इस टाइप का है। तो बैकग्राउंड कलर का हम पहले कोड वगैरह निकाल लेते हैं यहाँ से। सो ये हमने निकाल लिया इसका कोड। एक बार फिर से कलर कोड निकाल लेते हैं। ओके, ठीक है। अपनी वेबसाइट पे आते हैं, यहाँ पुट करेंगे। पहले तो इस सेक्शन का बैकग्राउंड कलर हम सेट करेंगे स्टाइल में जाके। यहाँ पे बैकग्राउंड टाइप है, ग्रेडियंट सेलेक्ट करो। पहला कलर आप यहाँ पे पेस्ट कर दो, ब्लू वाला जो हमने कॉपी किया है, आ गया।
सेकंड कलर हम यहाँ से फिर से ले लेते हैं। ओके, ये वाला कलर है, तो सेकंड कलर में हम सेम कलर को पेस्ट करेंगे लाइक दिस, ठीक है। इसके बाद आप चाहो तो एंगल चेंज कर सकते हो, हम यहाँ पे कर लेते हैं 200, ठीक। नाउ नेक्स्ट थिंग क्या है, यहाँ पे तीन कॉलम्स लिए गए हैं। पहले कॉलम में ये चीज़ पुट की है, सेकंड वाले में ये पुट किया है, थर्ड वाले में ऐसा कुछ पुट किया है। तो बेसिकली हमें करना क्या होगा, यहाँ पे कोई इशू नहीं है। आप एक काम करो, तीन कॉलम ले लो, इनर सेक्शन ड्रॉप करेंगे। यहाँ पे इनर सेक्शन में तीन कॉलम्स लेंगे, एक कॉलम और ले लिया, ठीक है। पहले हम लास्ट वाला कॉलम क्रिएट कर लेते हैं। तो लास्ट वाले कॉलम में पहले सेटिंग में चलो कॉलम की, और यहाँ पर हम बैकग्राउंड में एक इमेज सेट करेंगे, ये वाली इमेज जो कुछ फ्लावर्स टाइप की ना, कुछ पार्टी टाइप की इमेजेस थी। तो बैकग्राउंड में जाना होता है, यहाँ पे चूज़ इमेज पे जाएंगे और वो इमेज हमने ऑलरेडी मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड कर रखी है। ये है वो इमेज, इंसर्ट मीडिया आप क्लिक करो, ये इमेज आ गई, ठीक है। इसका पोजीशन आप कर दो सेंटर सेंटर, और रिपीट में करेंगे नो रिपीट, साइज़ कर देंगे कवर, ठीक है। इतना कर लिया। इसके बाद दूसरा काम क्या करना होता है, बैकग्राउंड ओवरले भी कर देना, ताकि इस पर थोड़ा सा वाइट टाइप का कलर आ जाएगा और जो टेक्स्ट हम इस पर पुट करने वाले हैं वो प्रॉपर तरीके से विजिबल होगा। तो बैकग्राउंड टाइप में हम कलर में चलते हैं, इसको थोड़ा सा वाइट करेंगे, यहाँ से पूरा वाइट पहले सेलेक्ट कर लो। फिर यहाँ ओपेसिटी होती है, इस ओपेसिटी को यहाँ से जैसे आप बढ़ाओगे या घटाओगे तो अपने आप ये सेट होती जाती है। अब इसके अंदर हम कुछ टेक्स्ट वगैरह पुट करेंगे। तो पहला टेक्स्ट है कॉल और व्हाट्सएप, इसे आप यहाँ से कॉपी कर लो, ठीक है। यहाँ पर एक हेडिंग लेनी होगी हमें, तो ये है हेडिंग, इसे हमने ड्रॉप कर दिया। हेडिंग में पेस्ट करेंगे सेम कॉपीड टेक्स्ट, ये हमने पेस्ट कर दिया। अलाइनमेंट कर दीजिए सेंटर। अब स्टाइल पे चलते हैं और यहाँ पे टेक्स्ट कलर कर देंगे ब्लैक। इसके बाद टाइपोग्राफी में चलते हैं, रोबोटो ऑलरेडी सेलेक्टेड है। यहाँ पे फॉन्ट वेट कर दीजिए 400 और फॉन्ट साइज़ हम यहाँ पे थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे लाइक दिस। फॉन्ट वेट 400 की जगह 500 कर देते हैं, थोड़ा सा बोल्ड हो जाएगा ये। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, ये डिवाइडर लाइंस हैं। तो ऑलरेडी आपको मालूम है डिवाइडर लाइन कैसे हम क्रिएट करते हैं। ग्रिड आइकन पे क्लिक करो, यहाँ पे है डिवाइडर, इसे आप पुट कर दो इसके जस्ट नीचे। ओके, यहाँ पे स्टाइल है सॉलिड, तो हम यहाँ पे इसे करने वाले हैं ट्राइबल, ठीक है। इसके बाद विद कर देंगे हम लाइक 35% और अलाइनमेंट कर दीजिए सेंटर। कलर आप चाहो तो यहाँ से चेंज करो, नहीं चेंज करना है तो that's completely up to you. हम यहाँ फ़िलहाल इसे कलर को चेंज कर लेते हैं लाइक दिस, ठीक है। इसके बाद गैप आप कम कर दीजिए ताकि गैप बहुत ज़्यादा आ रहा था इस डिवाइडर के ऊपर और नीचे। फिर इसके बाद हमें ये नंबर पुट करना होता है। बेसिकली ये एक मूवेबल नंबर था, बहुत स्पीड से मूव कर रहा था। तो मैं क्या करूँगा, इस नंबर को यहाँ से फ़िलहाल तो कॉपी नहीं कर रहा हूँ, मैनुअल पुट करूँगा।
अब नंबर मूवेबल होता है, यानी बेसिकली कौन सा विजेट हो सकता है, ये काउंटर विजेट था, है ना। काउंटर विजेट मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था। तो आप यहाँ पे सर्च करो C O U N T E R counter. इस काउंटर को आप जस्ट डिवाइडर लाइन के नीचे पुट कर दो। नंबर इंक्रीज हो रहा है, एंडिंग नंबर मेरा मोबाइल नंबर होना चाहिए seven triple zero four five zero four eight one, ये मैंने सेट कर दिया है। अच्छा, बीच में ये कॉमा भी आ रहा है, तो आप देखो यहाँ पे थाउजेंड सेपरेटर इनेबल है, इसको आप डिसेबल कर दो तो कॉमा वगैरह आना बंद हो जाएगा। ठीक है, नंबर यहाँ आ गया। अब नंबर का फॉन्ट काफ़ी बड़ा है, फिलहाल फॉन्ट्स पे हम बाद में जाएंगे। यहाँ पे हमें टेक्स्ट भी चेंज करना है। कूल नंबर की जगह मुझे यहाँ पे अपना नाम पुट कर देना है। So let's paste it. Contact person Saddam Kassim, यानी ये मोबाइल नंबर पे या व्हाट्सएप पे जो भी बंदा मुझे कॉन्टैक्ट करेगा तो उसे पता होगा कि मेरा नाम क्या है, Saddam Kassim. ठीक है, अब चलते हैं स्टाइल में। यहाँ से पहले नंबर का टेक्स्ट कलर चेंज करेंगे। So let's make it black, हो गया। इसके बाद नंबर की टाइपोग्राफी में चलते हैं और यहाँ से फॉन्ट साइज़ को हम अपनी नीड के हिसाब से एडजस्ट करेंगे। सो हमने एडजस्ट कर लिया। अब हम चलते हैं टाइटल में। टाइटल में टेक्स्ट के कलर कर दो डार्क ब्लैक, और फॉन्ट साइज़ या फॉन्ट फैमिली जो भी चेंज अगर आप करना चाहो तो कर लेना। फिलहाल मैं इसको एज इट इज़ छोड़ देता हूँ। यहाँ पर और कुछ भी है क्या? और कुछ भी नहीं है। ठीक है, इतना हमने कर लिया ये। अब हमें इस कॉलम की इंटरनल पैडिंग को इंक्रीज़ करना होगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे पहले सारी पैडिंग को इंक्रीज़ कर लेते हैं लाइक दिस। इसके बाद इस कॉलम की टॉप की मार्जिन को निगेटिव भी सेट करेंगे, है ना, क्योंकि हमें इस पूरे सेक्शन के बाहर निकालना है इस कॉलम को। तो ऊपर की मार्जिन निगेटिव में सेट कर दो, ये अपने आप ऊपर मूव कर जाएगा। देखिए मूव हो गया। थर्ड थिंग, यहाँ पे कुछ प्रॉपर तरीके से विजिबल नहीं है, तो आप एक काम कर सकते हो, इसमें बॉक्स शेडो लगा दो। तो स्टाइल में चलते हैं, स्टाइल में ये आ जाएगा बॉर्डर का ऑप्शन। ये सब हम कहाँ कर रहे हैं, इस कॉलम की सेटिंग में ही कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको मिलेगा बॉक्स शेडो, ये हमने लगा दिया, शेडो टाइप का आ गया। प्लस कुछ बॉर्डर रेडियस भी आप सेट कर सकते हो चाहो तो। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देखो, बॉर्डर रेडियस किसकी सेट है, सिर्फ ऊपर यहाँ लेफ्ट पे और राइट पे, नीचे में पूरे कॉर्नर्स हैं। तो आप चाहो तो ऐसा भी कर सकते हो। तो बेसिकली हम पहले इस आइकन को अनचेक करेंगे बॉर्डर रेडियस में। अब टॉप वाली पहले आप इंक्रीज़ करो। देखिए टॉप इंक्रीज़ करने से लेफ्ट हैंड साइड का एक कॉर्नर मुड़ गया, यानी आर्क बन गया। इसी तरह से राइट वाली इंक्रीज़ करते हैं, देखिए राइट में भी आ गया, ठीक है, 16 ही रखेंगे इसे भी, इतना आ गया। नीचे हम कुछ भी नहीं करेंगे, यानी बॉटम और लेफ्ट में ये वाले कॉर्नर्स बेंड हो जाएंगे, बट मेरी वेबसाइट पे ऐसा कुछ भी नहीं है, तो मैं यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला हूँ। ठीक है, अब ये गैप आ रहा है, इस गैप को आप कैसे ख़त्म करोगे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। जो आउटर सेक्शन लेते हैं उसमें एक जो डिफ़ॉल्ट कॉलम होता है बाहर वाला, ये कॉलम है, इसकी सेटिंग में चलो और इसमें ऑलरेडी कुछ इंटरनल पैडिंग होती है, तो सारी पैडिंग आप ज़ीरो कर दो। जैसे ही आप ज़ीरो करोगे ये ऑटोमेटिकली हर स्पेस कॉलम के चारों तरफ से ख़त्म हो जाता है। ठीक है, तो हमने ऑलमोस्ट ऐसा सेक्शन क्रिएट कर लिया। अब ये वाला सेक्शन क्रिएट करेंगे जहाँ पे लिखा है गेट सपोर्ट और फिर ईमेल एड्रेस वगैरह एंटर्ड है। कॉपी करते हैं पहले। अब ये बेसिकली हो क्या सकता है, आइकन बॉक्स है ये। ठीक है, तो आइकन बॉक्स हम ऑलरेडी पिछले सेक्शन में ले चुके हैं, आई मीन पिछले लास्ट क्लास में ले चुके हैं। तो आप यहाँ पे सर्च करो आइकन बॉक्स, इसे आप ड्रॉप कर दो। आइकन बॉक्स ऐसे आता है, बट कोई इशू नहीं है। आ, नीचे आप देखो लेफ्ट हैंड साइड पे एक बॉटम में ऑप्शन आएगा आइकन पोजीशन, ये टॉप वाली है, आप चाहो तो इसको लेफ्ट कर सकते हो, आइकन लेफ्ट में आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे envelope, E N V E L O P. इतना समझ में आ रहा है आपको? कोई क्वेरी क्वेश्चन तो नहीं है आपको? आई होप इतना आपको समझ में आ रहा होगा और रिकॉर्डिंग्स आपको ऑलरेडी मिल जाएगी, तो बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप बार बार रिपीट करके भी देख लेना, ठीक है। अब इसके बाद टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन, तो इस बॉक्स में हम पुट करेंगे गेट सपोर्ट जो हमने कॉपी किया था, और डिस्क्रिप्शन वाले बॉक्स में हम पुट कर देते हैं अपना ईमेल एड्रेस। ओके, ये हमने पुट कर दिया है। कुछ इस टाइप का दिख रहा है। स्टाइल में चलते हैं और पहले तो आइकन का कलर हम करेंगे वाइट, ताकि आइकन प्रॉपर तरीके से विजिबल होगा, क्योंकि बैकग्राउंड भी ब्लू टाइप का है, आइकन भी ब्लू टाइप का था, तो वो दिख नहीं रहा था। इसके बाद आप चाहो तो यहाँ साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हो, आइकन का जितना चाहो उतना साइज़ आप यहाँ सेट कर लो। So it is also up to you. मैंने इतना सेट कर लिया, ठीक है। अब कंटेंट में चलते हैं। कंटेंट में पहले टाइटल का कलर हम कर देंगे वाइट, ताकि ये भी विजिबल हो जाएगा। फिर डिस्क्रिप्शन का कलर भी हम कर देते हैं यहाँ से वाइट, ठीक है। बन गया आइकन बॉक्स, ऑलमोस्ट इस तरह का बन चुका है। इसके बाद ये वाला बनाना है तो कोई इशू नहीं है। आप इस वाले आइकन बॉक्स को डुप्लीकेट कर लो पहले तो, ये डुप्लीकेट कर लिया, फिर ड्रॉप कर दो सेकंड वाले कॉलम में, आ गया। अब सेकंड वाले कॉलम में आप जो भी टेक्स्ट वगैरह चेंज करना चाहते हो वो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल क्लॉक मैं ले लेता हूँ, ये क्लॉक है, यहाँ पर हम पुट करेंगे ऑफिस टाइमिंग, और यहाँ से कॉपी करते हैं ऑफिस टाइमिंग के टेक्स्ट को, लेट्स कॉपी इट. फिर एलिमेंटर में चलते हैं और इस वाले बॉक्स में हम पुट कर देंगे सेम ऑफिस टाइमिंग्स, आ गई। अब इसके बाद नेक्स्ट चीज़ क्या है, ये दोनों चीज़ें ऊपर चिपक गई हैं, मतलब नीचे काफ़ी स्पेस आ रहा है, तो आप इसको वर्टिकली अलाइन कर दो। कैसे करोगे, कॉलम की सेटिंग में चलो, वर्टिकल अलाइन डिफ़ॉल्ट है, इसे कर दो मिडिल, अपने आप बीच में आ गया ये, ऊपर और नीचे इक्वल स्पेस हो गया। इसी तरह से सेकंड वाले कॉलम में चलो और वर्टिकल अलाइन कर दो मिडिल, हो गया, ठीक है। तो इतना ईजी होता है इस टाइप के सेक्शन को क्रिएट करना। अब नेक्स्ट सेक्शन हमारे पास क्या है, ये बना हुआ है, ठीक है। तो पहले मैंने लोगो पुट किया है, फिर यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा है, तो मैं इसे पहले कॉपी कर लेता हूँ। अब ऐसा सेक्शन बनाने के लिए आपको लॉजिक समझ में आ रहा होगा। पहले आप एक सेक्शन ले लीजिए, ये सेक्शन आ गया। कितने कॉलम्स बनेंगे, वन टू एंड थ्री, तीन कॉलम्स। तो इस सेक्शन के अंदर आप ले लोगे एक इनर सेक्शन, इनर सेक्शन तीन कॉलम्स में डिवाइडेड होगा।
ठीक है, वन टू एंड थ्री। अब पहले आपको इमेज दिखानी है, लोगो एक इमेज है तो आप इमेज विजेट को यहाँ पुट करोगे लाइक दिस। फिर चूज़ इमेज में चलते हैं। मीडिया लाइब्रेरी में ऑलरेडी लोगो अपलोडेड है, आप इसे यहाँ से अपलोड कर लो और अलाइनमेंट कर दो इसका लेफ्ट, प्लस साइज़ कर दोगे फुल, ताकि ये पूरा जितना बड़ा लोगो है उतना बड़ा यहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट चीज़ हमारे पास है टेक्स्ट। तो टेक्स्ट राइट करने के लिए आपको लेना होता है एक टेक्स्ट एडिटर। तो आप यहाँ पे ले लीजिए टेक्स्ट एडिटर। अब इस टेक्स्ट एडिटर में जो भी टेक्स्ट हमने कॉपी किया था वो हम यहाँ पेस्ट कर देते हैं। After that we have to change the colour, so let's make it dark black. हो गया इतना। अब बीच वाले में आपको बेसिकली लेटेस्ट पोस्ट वगैरह दिखानी होती है। मैंने अपनी वेबसाइट पे तो कुछ पोस्ट लिखी हुई हैं तो वो मैंने यहाँ पे फैच करवा लिया, बट फिलहाल मैं आपको डेमोन्स्ट्रेशन के लिए कुछ और यहाँ पे कंटेंट वगैरह डिस्प्ले करवाने वाला हूँ। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या डिस्प्ले करवा सकते हैं, कुछ भी लाइक कैलेंडर टाइप करवा सकते हैं। देखते हैं कैलेंडर अवेलेबल है। Yes, we have the calendar. आप यहाँ कैलेंडर डिस्प्ले करवा सकते हो। तो जो भी विजेट आप दिखाना चाहो वो विजेट आप यहाँ पे दिखा सकते हो। देखिए कैलेंडर आ गया, अप्लाई कर दीजिए तो कैलेंडर यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। इसके बाद हमें थर्ड वाला जो सेक्शन है वो है बेसिकली एड्रेस। एड्रेस में मेरे बिजनेस का एड्रेस यहाँ पे पड़ा हुआ है, तो वो बिजनेस का एड्रेस हम वहाँ पे डिस्प्ले करवाएंगे। ठीक है, तो थर्ड वाले में चलते हैं। पहले तो एक टाइटल ले लेंगे यहाँ पे, तो ये है हेडिंग। हेडिंग में हम लिख देंगे address, A double D R E double S. इसका फॉन्ट कलर आप चेंज करो यहाँ से, डार्क ब्लैक कर लो। आई होप इतना आपको समझ में आ रहा होगा। ये सब बहुत ईजी है, जितना प्रैक्टिस करोगे अपने आप बनने लग जाएगा। ठीक है, डरने वाली कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि आप जैसे हम जैसे नॉर्मल लोग ही ये सारी चीज़ें सीखते हैं। ओके, आफ्टर दैट अब एड्रेस पुट करना है, तो आप यहाँ देखो आइकन के साथ में एड्रेस है। तो बेसिकली आइकन के साथ में अगर कोई टेक्स्ट लिखा होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, आइकन लिस्ट। मैंने आपको पहले ही बता चुका है कि भाई आइकन लिस्ट की हेल्प से आप आइकन के साथ में टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट विजेट हमें सर्च करना है वो है आइकन लिस्ट। ये आ गया आइकन लिस्ट। आप एड्रेस के जस्ट नीचे ड्रॉप कर दोगे इसको, आ गया। तीन आइकन लिस्ट बाय डिफ़ॉल्ट बन के आती है। आप पहले वाले में क्या करोगे, आइकन सेलेक्ट करो यहाँ से मैप, ये आ गया मैप पिन, इंसर्ट किया तो मैप वाला आइकन बन के आ गया। इसके बाद टेक्स्ट में हमें बेसिकली अपना एड्रेस पुट करना होता है। आपने एड्रेस पुट कर दिया, टेक्स्ट यहाँ पे लिख के आ गया। आफ्टर दैट दूसरे में हमें कर, पुट करना है फ़ोन नंबर, तो मैं यहाँ पे सर्च करूँगा P H O N E phone, ये आ गया फ़ोन का आइकन, इंसर्ट किया, फ़ोन का आइकन बन के आ गया। और इसके टेक्स्ट बॉक्स में आप फ़ोन नंबर एंटर कर दो यहाँ पे। ठीक है, अब थर्ड में हम क्या पुट करने वाले हैं, ईमेल एड्रेस। तो ईमेल के लिए आपको ईमेल वाला ही आइकन यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है, जो होता है एनवेलप। इस बार ये वाला ले लेते हैं। ठीक है, इतना हो गया। अब इसके बाद आइकन वगैरह का साइज़, कलर सब चेंज करेंगे। तो स्टाइल पे चलते हैं। ये है आइकन, इसमें आप चलो, पहले तो आइकन का कलर आप कर दो डार्क ब्लैक, ताकि आइकन विजिबल हो जाएगा। इसके बाद अब आइकन का साइज़ यहाँ से इंक्रीज़ करना शुरू कर दो।
ठीक है। आफ्टर दैट अलाइनमेंट आप लेफ्ट ही रखो आइकन का। फिर हम चलते हैं टेक्स्ट में। टेक्स्ट का कलर भी हम कर देंगे डार्क ब्लैक, हो गया ये। अब आप लिस्ट वाले में चलो और लिस्ट में आप देखो स्पेस कितना आ रहा है, ये स्पेस है ना, आप चाहो तो सारे आइकन्स के बीच में स्पेस वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हो लाइक दिस। तो फिलहाल हम इसको इतना ही रखते हैं, ये स्टैंडर्ड दिखाई देगा, ठीक है। इतना करने के बाद आपको अभी फ़िलहाल कुछ और नहीं करना है, पब्लिश मत कर देना अभी, क्योंकि अभी फुटर रेडी नहीं हुआ है। आफ्टर दैट ये इस टाइप की लाइन बनानी है। तो ये लाइन बेसिकली क्या है, डिवाइडर लाइन है, या आप यूँ कह सकते हो इस ऊपर वाले सेक्शन के नीचे का बॉटम बॉर्डर है ये, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, इस वाले इनर सेक्शन में चलते हैं, स्टाइल में चलो। स्टाइल में क्या कर सकते हो आप, यहाँ पे बॉर्डर में जाओ, सबसे पहले बॉर्डर टाइप कर दो सॉलिड, ठीक है। तो विद वाला बॉक्स इनेबल हो जाएगा। अभी देखो चारों तरफ बाय डिफॉल्ट बॉर्डर बन के आ गया। तो आपको करना क्या होता है, इस वाले आइकन को पहले अनचेक कर दो। अब सिर्फ बॉटम में लाइन दिखानी है तो बॉटम का नंबर को आप इंक्रीज़ करो। देखिए बॉटम में लाइन बन करके आ गई है। कलर आप चाहो तो यहाँ से कुछ कर लेना ग्रीनिश टाइप का, जो भी कलर हम स्टैंडर्ड यूज़ करते आ रहे हैं बार बार। ये कलर मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। ये कलर कोड हमने कॉपी करके सर्च बॉक्स में यहाँ पे पेस्ट कर लिया है ताकि बार बार कॉपी नहीं करना पड़ेगा। तो बॉर्डर यहाँ नीचे बन के आ गया। अब इसके बाद आप एक और सेक्शन ले लो, एक सेक्शन ले लिया। इस सेक्शन में हम इनर सेक्शन फ़िलहाल नहीं लेंगे, हम सिंपली यहाँ पे सोशल लिंक्स ले लेते हैं। ये सोशल लिंक्स है, आप यहाँ पे पुट कर दो, ठीक है। सेंटर में आ गया। एक चाहो तो आइकन आप और ऐड कर लो यहाँ पे, लाइक Instagram, ये Instagram आ गया, ठीक है। इसके बाद फिर से बॉर्डर देखिए आपको इस टाइप का दिखाना है, इसके नीचे ही बॉर्डर है तो कोई इशू नहीं है। आप क्या कर सकते हो, एक डिवाइडर लाइन ले लो यहाँ पे। आप चाहो तो डिवाइडर लाइन भी ले सकते हो, या फिर एक बहुत अच्छा तरीका ये भी है कि हम इनर सेक्शन ही ले लेते हैं। इस आउटर वाले सेक्शन के अंदर सेकंड कॉलम को डिलीट करेंगे और ये सोशल मीडिया के जितने भी आइकन्स हैं वो इनर सेक्शन में ही पुट कर देंगे। ऐसा मैंने क्यों किया? ऐसा इसलिए किया, अगर मैं आउटर सेक्शन के बॉर्डर को सेट कर देता, मतलब आउटर सेक्शन के बॉटम को बॉर्डर को अगर सेट करता मैं, तो वो बॉर्डर पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक कवर अप हो जाता। बट इनर सेक्शन चूँकि बॉक्स लेआउट होता है, तो इनर सेक्शन का बॉटम बॉर्डर अगर हम सेट करेंगे तो वो एक स्पेसिफिक विड्थ तक ही फैलेगा, पूरे ब्राउजर के लेफ्ट और राइट में जाके स्टिक नहीं करेगा, ठीक है। तो इसलिए हम इनर सेक्शन लेते हैं। अब स्टाइल में चलते हैं, इनर सेक्शन की सेटिंग में बॉर्डर्स में गए, सॉलिड करके यहाँ पे बॉटम बॉर्डर दो पिक्सल का कर दो, ठीक है। इतना करके अब फिलहाल यहाँ पे आप देखो ये कुछ क्रेडिट्स वगैरह दिए हुए हैं, तो कोई इशू नहीं है। एक सेक्शन और लेना, ये आपके असाइनमेंट के लिए होगा। एक सेक्शन और लोगे, दो, दो कॉलम्स में बेसिकली वो डिवाइडेड होगा। फर्स्ट वाले में टेक्स्ट बॉक्स लेना और टेक्स्ट को ये वाला पेस्ट कर देना, अलाइनमेंट लेफ्ट कर दोगे। सेकंड वाले कॉलम में सेम टेक्स्ट बॉक्स लोगे, ये वाला कंटेंट लिखना और कंटेंट का लेआउट जो होगा वो राइट कर देना, तो इस टाइप का सेक्शन बन जाएगा। फिलहाल मैं अब इसको नहीं बनाऊंगा, ये आपके असाइनमेंट के लिए है। इतना हमने कर लिया। इसके बाद आपको पब्लिश पे क्लिक करना होता है। यहाँ पे आप ऐड कंडीशन करो, ऐड कंडीशन में सेम बाय डिफ़ॉल्ट आएगा, इंक्लूड एंटायर साइट, यानी पूरी वेबसाइट पे हर एक पेज पे ये फुटर डिस्प्ले होगा। आप सेव एंड क्लोज कर दीजिए और ये फुटर आपका बन चुका है। Now let's go ahead and we can refresh our home page. Okay, home page refresh हो गया। ये देखो फुटर बन के आ गया, ठीक है। तो इस टाइप से आप फुटर को ईजिली क्रिएट कर सकते हो। ऑलमोस्ट सिमिलर है जैसा मैंने अपनी वेबसाइट पे बना रखा है। थोड़ी बहुत फॉन्ट के स्टाइलिंग वगैरह है वो आप डिफरेंट डिफरेंट ट्राई कर लेना अपनी नीड के हिसाब से। सो ऐसे हम कस्टम फुटर क्रिएट कर सकते हैं। अगर कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है आप डायरेक्टली मुझसे पूछ लो, चैट बॉक्स में अपनी क्वेरी को ड्रॉप कर दो। आई होप इतना आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास टास्क क्या है, कस्टम फुटर बन गया, शेप्ड डिवाइडर है ना। अब शेप डिवाइडर चलिए बनाते हैं। पहली चीज़ तो आप समझ लो, शेप्ड डिवाइडर किसी भी सेक्शन के ऊपर या नीचे होता है, और वो भी आउटर सेक्शन में। शेप्ड डिवाइडर कभी किसी एलिमेंट का नहीं होता। आप सोचो कि एक इमेज का मैं शेप डिवाइडर लगा दूं तो नहीं होता है। शेप्ड डिवाइडर का रूल ही यही है कि वो जो भी एक्सटर्नल या जो भी बड़ा सेक्शन होगा उस सेक्शन में या तो ऊपर आप सेट कर सकते हो या फिर नीचे सेट कर सकते हो, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये वाला सेक्शन था सबसे ऊपर वाला, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट कोई भी डिवाइडर होता है तो सिंपल एक सीधी सी लाइन होती है, है ना, ये लाइन है ना सीधी। अब इस लाइन को अगर आपको कर्ली टाइप का करना है तो आप कैसे कर सकते हो। पहले तो आपको होम पेज का एडिटिंग मोड इनेबल करना होगा। तो हम यहाँ पे एडिट विद एलिमेंटर पे क्लिक करते हैं, इसका एडिटिंग मोड इनेबल हो जाएगा। फुटर वाले पेज को हम बंद कर देते हैं यहाँ से, जो भी यूजलेस पेज है उसको आप बंद कर दिया करो, ठीक है। ओके, सो होम पेज यहाँ पे लोड हो गया है। अब जैसा कि मैंने आपको रूल बताया, हमेशा शेप्ड डिवाइडर किसी भी सेक्शन का होता है। तो ऊपर वाले सेक्शन की पहले आप सेटिंग में चलो, एडिट सेक्शन पे जाओ, इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो गई, ठीक है। अब हमें जाना होता है स्टाइल टैब में। स्टाइल टैब में नीचे स्क्रॉल डाउन करो और आपको एक ऑप्शन मिलेगा शेप्ड डिवाइडर, इस पर आप क्लिक कर लो। अब शेप डिवाइडर मैंने आपको पहले बताया, या तो वो सेक्शन के ऊपर होगा या नीचे होगा या दोनों तरफ हो सकता है। फिलहाल इसमें हम ऊपर सेट नहीं करेंगे, तो यहाँ पे दो टैब हैं, टॉप और बॉटम। टॉप वाले पे आप नन रहने दो, कोई डिवाइडर नहीं लगाना है। बॉटम वाले टैब पे चलो और यहाँ पे किस टाइप का हमें लेना है, फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ क्लाउड्स। देखो यहाँ पे क्लाउड्स टाइप का आ गया, बन गया, एक बादल टाइप का बन के आ गया ये, है ना। एक बार अपडेट करके मैं आपको इसको new you know new page में दिखाता हूँ। सो न्यू टैब में इस पेज को हम ओपन कर लेते हैं एक बार, ताकि लाइव में आपको इसका चेंजेस वगैरह भी दिखाता रहूँगा। देखिए ये बादल बन के आ गया इस टाइप से, यानी शेप्ड डिवाइडर कुछ इस तरह से काम करता है। इसके बाद कोई दूसरा डिवाइडर हम ट्राई करते हैं। सो लेट्स गो बैक, फिर से यहाँ पे शेप्ड डिवाइडर है। बॉटम में आपको क्लाउड्स की जगह करना है फॉर एग्जांपल कर्व।
देखिए सेम वैसे ही कर्व है जैसा मेरी वेबसाइट पे था, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। ऐसे ही था ना ये कर्व, उस टाइप का सेम कर्व देखिए यहाँ पर भी आ रहा है एलिमेंटर पे, ये है कर्व, ठीक है। अब कवर अप करना है तो बेसिकली करना क्या होता है, देखिए यहाँ पे वाइट आ गया। इसका मतलब ये है ऊपर वाले सेक्शन में जो बॉटम पैडिंग है वो कुछ कम है, क्योंकि अब ऊपर वाले सेक्शन का जो बॉर्डर है वो ये हो चुका है। तो मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था जो पैडिंग होती है वो किसी भी सेक्शन के बॉर्डर और एलिमेंट के बीच में गैप होता है, है ना। तो ये वाला सेक्शन जो है इसका बॉर्डर हमारे पास ये है, ये बॉर्डर है और ये इसके अंदर का एलिमेंट है। तो इसके बीच में जो गैप है वो बहुत कम है। आप इसके गैप को बढ़ा दो तो ये अपने आप डिवाइडर जो है वो उसके नीचे हाइड हो जाएगा। तो मैं एडवांस में चल के बॉटम की पैडिंग को थोड़ा और इंक्रीज़ करूँगा, इसको थोड़ा और इंक्रीज़ कर लेते हैं लाइक दिस, ठीक है। और जो नीचे वाला सेक्शन था, ये नीचे वाला सेक्शन है, इसकी टॉप की मार्जिन को थोड़ा और निगेटिव में लेके चलते हैं। देखिए हाइड हो गया, ठीक है। अपडेट कर लो पहले, फिर इसके बाद अपने होम पेज को हम रिफ्रेश करके देखते हैं। ये पेज सेव हो चुका है, let's refresh our home page. आ गया, देखिए पीछे हाइड भी हो गया। अब ये सेक्शन ऑलमोस्ट मेरी वेबसाइट की तरह देखिए मैच कर रहा है, है ना। ये बैक में छुप चुका है। आप और निगेटिव मार्जिन ऐड करना तो और ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से गाइज आप इसको मैनेज कर सकते हो। इसके बाद दूसरा शेप डिवाइडर हम फिर से और ट्राई करेंगे। सो यहाँ पे लेते हैं फॉर एग्जांपल, ठीक है। ये वाला सेक्शन जो है, पहले तो इस सेक्शन की जो इंटरनल और एक्सटर्नल पैडिंग है उसको थोड़ा सा इंक्रीज़ करते हैं। तो टॉप की पैडिंग भी थोड़ी हम बढ़ा लेंगे यहाँ से, इसको हम कर लेते हैं लाइक 80 और बॉटम की पैडिंग को भी कर लेते हैं 80, ठीक है। इतना कर लिया। अब इसमें हम शेप्ड डिवाइडर लगाने की कोशिश करते हैं। तो इसी सेक्शन की आपको स्टाइल टैब में जाना होता है और यहाँ पे आपको मिलेगा शेप्ड डिवाइडर। तो यहाँ पे टॉप और बॉटम दोनों में लगाएंगे। टॉप में लगाऊंगा मैं जस्ट लाइक माउंटेन्स, देखिए माउंटेन्स टाइप आ गया। बॉटम में लगा लेते हैं कुछ समथिंग लाइक वेव्स ब्रश आ गया। देखिए कितना इजी होता है। तो आप किसी भी पर्टिकुलर सेक्शन में ऊपर या नीचे शेप्ड डिवाइडर्स को लगा सकते हो और ये इतने सारे शेप्ड डिवाइडर्स हैं, आप कोई से भी ट्राई करते रहना। अब बात ये आती है कि ये कंटेंट ऊपर शेप डिवाइडर मतलब डिवाइडर यहाँ पे आ रहा है, इसके ऊपर ओवरलैप कर रहा है। तो इसके लिए बहुत अच्छा सा लॉजिक होता है, आप सिंपली जितनी ज़्यादा पैडिंग को इंक्रीज़ करते जाओगे कंटेंट अपने बॉर्डर से उतनी ही ज़्यादा दूर होता जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे फ़िलहाल बॉर्डर ये हो गया ना, ये बॉर्डर है बेसिकली, तो बॉर्डर से कंटेंट को दूर करना है तो आप पैडिंग को बढ़ा दीजिए। आई होप इतना आपको समझ में आ रहा होगा। तो इसी तरह से हम शेप डिवाइडर का यूज़ करते हैं और शेप्ड डिवाइडर हमेशा वर्टिकली वर्क करता है, सॉरी हमेशा हॉरिजॉन्टली वर्क करता है। आप ऐसा नहीं कर सकते कॉलम्स के अगल बगल आप लगा दो, अगल बगल नहीं होगा, ऊपर और नीचे ही बस शेप्ड डिवाइडर वर्क करता है, ठीक है। तो ये सारी क्वेरीज और क्वेश्चंस मैं आपके हाथ के हाथ रिजॉल्व करता चल रहा हूँ ताकि आपको बाद में कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। इसके बाद हम अपने होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं और एक बार लाइव में सारे चेंजेस को देखेंगे।
देखिए आ गया इस टाइप से, तो ये बहुत अमेजिंग होता है। अब कोई भी क्लाइंट होगा वो सोचेगा पता नहीं कितना ज़्यादा कोडिंग किया होगा इस टाइप को करने के लिए, बट एक्चुअल में हम WordPress डेवलपर्स को कोडिंग वोडिंग नहीं करना पड़ता है। हमें सिर्फ ये मालूम होना चाहिए कि चीज़ें वर्क कैसे करती हैं, कौन सा एलिमेंट कहाँ पे काम करेगा, तो वही बस हमें आता है और उसी का यूज़ करके हम क्लाइंट से अच्छे खासे पैसे अर्न करते हैं। और ऑब्वियस सी बात है, जायज़ है बिल्कुल, हमारा नॉलेज है, हम उस नॉलेज को यूज़ करते हैं। तो सेम नॉलेज आपको भी यूज़ करना है, पहले प्रैक्टिस खूब करना, सब चीज़ें आपको बननी चाहिए, उसके बाद ही आप क्लाइंट के प्रोजेक्ट पे काम करना, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास टास्क क्या है, एनिमेशंस। I know आपको बहुत इंतज़ार रहा होगा एनिमेशंस का, तो चलिए अब एनिमेशंस पे वर्क करके देखते हैं, ठीक है। अब एनिमेशन फॉर एग्जांपल मेरी वेबसाइट पर ये वाला जो सेक्शन है, जब मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो ऐसे मूव करता है, है ना। कैसे मूव करता है ये? इस टाइप से, राइट टू लेफ्ट। तो ये बेसिकली हमने किया क्या है, मैंने पूरे के पूरे इनर सेक्शन के ऊपर ही एनिमेशन लगा रखा है ताकि पूरा सेक्शन मूव करे। मैंने सिर्फ इस इमेज पे या सिर्फ इस टेक्स्ट के ऊपर नहीं लगाया, बट पूरा सेक्शन ही यहाँ पे मूव कर रहा है। इसको कैसे करेंगे? सबसे पहले चीज़ मैंने लॉजिक समझा दिया। अगर आपको पूरे सेक्शन को मूव करवाना है या पूरे इनर सेक्शन को मूव करवाना है तो उस इनर सेक्शन की सेटिंग पे जाना होगा, है ना। तो हम क्या करते हैं, इस इनर सेक्शन की सेटिंग पे चलते हैं। यहाँ पे एडिट सेक्शन किया, इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो गई। अब आप चलो एडवांस्ड में, एडवांस्ड में आपको मिलेगा मोशन इफेक्ट्स, इस पर आप क्लिक करो, ठीक है। अब मोशन इफेक्ट्स में कई तरह के मोशन इफेक्ट्स होते हैं, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है स्क्रॉलिंग इफेक्ट, क्योंकि हम जब स्क्रॉल करते हैं तभी इफेक्ट होना चाहिए। तो आप ऑन कर दो इसको, अभी फ़िलहाल कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है क्योंकि स्क्रॉल तो हमने ऑन कर दिया है, बट अब किस टाइप का इफेक्ट चाहिए आपको? वर्टिकल स्क्रॉल चाहिए, मतलब जब हम मूव करेंगे तो ऊपर नीचे सेक्शन मूव होना चाहिए, या फिर हॉरिजॉन्टली। अगर आप हॉरिजॉन्टली करोगे तो लेफ्ट राइट ऐसे मूव करेगा। तो फिलहाल हम हॉरिजॉन्टली वाले स्क्रॉल पे चलते हैं। इसको जैसे ही आप इनेबल कर दोगे, अब आप देखो मूव करोगे, ये मूव करने लग गया, है ना, ठीक है। ऐसे स्क्रॉल किया मैंने, ये मूव करने लगा। इसकी आप सेटिंग भी चेंज कर सकते हो। हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल को पहले आपने इनेबल किया है, फिर आप इस पेंसिल आइकन पे दोबारा क्लिक करो, ये सेटिंग ओपन होती है। अब यहाँ से आप चेंज कर सकते हो भाई कितना मूव करेगा। जैसे मैं और स्टार्टिंग जो है वो ज़ीरो परसेंट है, अगर मैं इसको कर देता हूँ लाइक थर्टी परसेंट, तो यानी थर्टी परसेंट से स्टार्ट होगा, हंड्रेड परसेंट तक जाएगा। तो थर्टी परसेंट पोजीशन यहाँ पे हो जाती है। अब स्क्रॉल करेंगे तो इतना ऐसे मूव करेगा। देखिए अभी डिफरेंस समझो आप। अभी मैंने क्या किया, स्क्रॉल किया तो एक पोजीशन पे आने के बाद देखिए मूव कर, अभी तक मूव नहीं कर रहा है ना, अब ये मूव करेगा। मतलब थर्टी करने पे इतनी इस पोजीशन से ये मूव करना स्टार्ट करता है। अगर मैं इसको पूरा कर दूंगा, इतना ज़ीरो पे कर दिया, तो जैसे ही मैं स्क्रॉल करना शुरू करूंगा ये पूरा मूविंग में ही दिखाएगा इस तरह से, और ये मूव करता ही जाएगा।
समझ में आ रहा है आपको? तो इस तरह से हम ये पोजीशन को कर सकते हैं। दूसरी चीज़ डायरेक्शन, अभी फ़िलहाल ये लेफ्ट में जा रहा है, that is the reason to left लिखा हुआ है, मतलब लेफ्ट की तरफ। आप चाहो तो इसको लेफ्ट से राइट पे मूव करा सकते हो ऐसे। अब देखिए राइट पे मूव करने लगा ये, है ना, सिंपल है, ठीक है। इसको हम लेफ्ट पे ही रखते हैं। आफ्टर दैट अपडेट कर लो आप, और एक बार हम लाइव पेज पे चल के इसको रिफ्रेश करके चेक भी करेंगे। So let's refresh our home page. Okay, कहाँ गया वो सेक्शन? ये आ गया। देखिए कितना स्मूथ मूव कर रहा है ये, है ना। मतलब एलिमेंटर में ये चीज़ पॉसिबल है। अगर आपको अभी एच टी एम एल या सी एस एस से इस टाइप का इफेक्ट लगाना होता तो मुझे लगता है आपको करीब चार से पाँच दिन लग जाते, किसी भी डेवलपर या डिज़ाइनर को लग जाते हैं। बट एलिमेंटर में चीज़ें बनी बनाई हैं, आप इजीली यूज़ करके और इन सारे एलिमेंट्स पे वर्क कर सकते हो। अब दूसरा सेक्शन हम क्रिएट करते हैं, तो हमने ऑलरेडी यहाँ पर ले रखा है एक ये वाला सेक्शन। अब इसमें भी आपको समझना होगा, मैंने ये वाले सेक्शन में एनिमेशन कैसे लगाया। जैसे मूव करके आ रहे हैं तो इमेज राइट में मूव कर रही है और टेक्स्ट बॉटम से ऊपर आ रहा है। मतलब क्या है, पहले वाले पूरे कॉलम को मैंने लेफ्ट में मूव करवाया है स्क्रॉल करने पर, और दूसरे वाले पूरे कॉलम को मैंने बॉटम से ऊपर करवाया। देखिए ये वर्टिकल अलाइनमेंट है, यानी वर्टिकल स्क्रॉलिंग है ये वाली, ये वाला कॉलम ऊपर देखिए आ रहा है, है ना। ये वाला लेफ्ट से राइट जा रहा है, मतलब हॉरिजॉन्टल है, और ये वाला वर्टिकल है। तो इसको भी हम करके देख लेते हैं। पहले तो इस कॉलम की सेटिंग में चलो, एडवांस में चलते हैं, फिर मोशन इफेक्ट आ गया, यहाँ पे स्क्रॉलिंग इफेक्ट को इनेबल करो और हॉरिजॉन्टल पे कर दो। ये टू लेफ्ट से नहीं टू राइट से करना है, ताकि ये ऐसे आएगा। देखिए लेफ्ट से राइट में मूव करेगा, ठीक है। ये हमने कर लिया। अब सेकंड वाले कॉलम में चलते हैं, यहाँ पे आप एडवांस में चलो और इसके बाद आप मोशन इफेक्ट में जाके स्क्रॉलिंग इफेक्ट करो और यहाँ पे वर्टिकल कर दो, तो ये अप होगा। देखिए आ रहा है ऊपर। अगर आप इसको डाउन कर दोगे तो यानी कि ये ऊपर से नीचे मूव कर, देखिए ऊपर से नीचे जा रहा है, तो हमें फ़िलहाल इसको अप करना है। तो यहाँ से आप इसके डायरेक्शन वगैरह भी चेंज कर सकते हो लाइक दिस, ठीक है। आई होप इतना आपको समझ में आया होगा। इसके बाद आप अपडेट कर लीजिए and then we have to refresh our home page. तो गाइज बहुत ईजी है wordpress पे काम करना, बट आपको आना चाहिए, that is the only thing, है ना। इस टाइप से देखिए हम मूव करवाते हैं पूरे पूरे सेक्शंस को। एनिमेशन आ गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट कार वाला, मुझे मालूम है आपको इंतज़ार है कार वाले सेक्शन का, तो चलिए कार वाले सेक्शन को हम करके देखते हैं। पहले तो इस वाले सेक्शन में से हम शेप्ड डिवाइडर को हटा देंगे। तो आप एक काम करो, यहाँ पे चलो शेप्ड डिवाइडर में टॉप में कर दो नन, ताकि एकदम प्लेन लाइन आ जाएगी। अब इसके ऊपर अगर आपको एक सेक्शन ऐड करना है तो देखो इस सेक्शन पे दिया है प्लस, इस पर आप क्लिक करो, इसके ऊपर आप एक सेक्शन को ऐड कर सकते हो। हमने एक सेक्शन ऐड कर दिया। अब पहले आप यहाँ पे लॉजिक समझो, ये बेसिकली है क्या चीज़।
मैंने यहाँ पे लिया हुआ है एक सेक्शन जिसको दो कॉलम्स में डिवाइड किया। पहले वाले कॉलम में इस इमेज को रख लिया, तो मैं इस इमेज को पहले सेव कर लेता हूँ, और दूसरे में इस कार को रखा है, इस कार को भी हम सेव करेंगे। तो यानी एक सेक्शन को दो कॉलम्स में डिवाइड कर देते हैं। ये सेक्शन लिया है, अब इनर सेक्शन इसमें फ़िलहाल नहीं लेते हैं, ठीक है। एक न्यू कॉलम और ले लेते हैं और यहाँ पर आप पहले वाले कॉलम को थोड़ा सा कम कर दो। अब फर्स्ट वाले कॉलम में ले लो एक इमेज, ये हमने इमेज ले ली यहाँ पे, ठीक है, अपलोड कर लेते हैं। आप चाहो तो दोनों इमेजेस को एक साथ भी अपलोड कर सकते हो कंट्रोल बटन दबा करके, तो ये अपने आप मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड हो जाएंगी, तो बार बार हमको अपलोड नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। ये कार आ गई, यहाँ पे हमारे पास ये सतना जंक्शन वाला बोर्ड आ चुका है। इंसर्ट मीडिया पे क्लिक करते हैं, बोर्ड यहाँ पे आ गया, ठीक है। इसको कर दो फुल, अलाइनमेंट कर दो लेफ्ट। सेकंड वाले में हम लेंगे कार, तो इसमें फिर से हम एक इमेज पुट कर देते हैं, ये है इमेज, यहाँ पे ले लेते हैं हम कार, ओके, ये कार आ गई। इसके बाद फुल साइज़ कर दीजिए। अब इस कार की पोजीशन वगैरह भी हमें डिफाइन करनी पड़ेगी कि भाई ये कार कहाँ पे होनी चाहिए, है ना, वर्टिकल अलाइन। तो इस कॉलम में आप चलो, इस कॉलम में वर्टिकल अलाइन कर दीजिए बॉटम, तो कार सबसे नीचे पहुंच गई है, ठीक है। मतलब इस कॉलम में जो भी कंटेंट है वो सबसे नीचे आ गया। सेकंड थिंग यहाँ पे क्या है, अभी भी काफ़ी सारा गैप है, तो मैंने आपको पहले बताया था हर एक कॉलम में पैडिंग होती है। आप यहाँ पे पैडिंग को कर दीजिए ज़ीरो, सारी पैडिंग ज़ीरो हो गई। देखिए कार अपने आप नीचे वाले सेक्शन से चिपक गई। इस वाले कॉलम में भी आप पैडिंग कर दीजिए ज़ीरो, तो ये भी चिपक गया। अब कार को मूविंग दिखाना है, मूविंग कैसे करेंगे, आप इस कार की सेटिंग पे जाओ पहले तो एडिट इमेज पे, एडवांस में चलते हैं और इसके बाद मोशन इफेक्ट में जाके आप स्क्रॉलिंग इफेक्ट को इनेबल कर दो। अब कार कैसे मूव करेगी, हॉरिजॉन्टली मूव करनी है, वर्टिकल नहीं होगी, हॉरिजॉन्टली। तो हॉरिजॉन्टली मूव करवाने के लिए आपको हॉरिजॉन्टल वाले को, अ, इनेबल करना होता है। टू लेफ्ट ऑलरेडी सिलेक्टेड है, मतलब कार लेफ्ट की तरफ जाएगी। अब एक बार फिर से हम एक काम करते हैं, इसको ऐसे स्क्रॉल करके देखते हैं, देखिए कार मूव हो रही है, है ना। तो इस तरह से गाइस आप ये पूरे एक एनिमेशंस को लगा सकते हो। It's really very very interesting, very very amazing. आप सही तरीके से काम करोगे तो आपको मज़ा आएगा काम करने में। देखिए कार पूरी तरह से मूव कर रही है, है ना। ये वाला सेक्शन पे कोई एनिमेशन नहीं है, इस पे मैंने एनिमेशन को लगा दिया। इसके बाद हम अपडेट कर लेते हैं पेज को and then we can refresh our home page. So ये एक बार पेज सेव हो जाए। Okay, now let's refresh it. All right, so अब आप यहाँ पे देखो ये मूविंग कार आपकी आ चुकी है। आप इस तरह से इसको मूव करवा सकते हो। I hope आपको मज़ा आया होगा। क्वेरी या क्वेश्चन हो तो आप मैसेज बॉक्स में ड्रॉप कर दो, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या टॉपिक है, लास्ट बचा है व्हाट्सएप चैट। व्हाट्सएप चैट लगाएंगे अपनी वेबसाइट में। ये है व्हाट्सएप चैट फीचर, इसको आप कैसे लगा सकते हो ये मैं आपको दिखाता हूँ। आप चलो अपने wordpress के बैकएंड में, पहले तो व्हाट्सएप का एक प्लगइन इंस्टॉल करेंगे, फिर उस प्लगइन में अपना व्हाट्सएप नंबर एंटर करेंगे ताकि कोई भी यूज़र जब क्लिक करेगा तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज आना चाहिए, ठीक है। तो आप प्लगइन्स में चलो और यहाँ पे आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना होता है ताकि हम एक नया प्लगइन इंस्टॉल करेंगे। जैसे आपने एलिमेंटर या एलिमेंटर प्रो को इंस्टॉल किया था, सेम मैकेनिज्म यहाँ पर भी यूज़ करेंगे। सो सर्च प्लगइन में आप सर्च करो click to chat. Okay so पहला प्लगइन हमारे पास आ गया है click to chat by Holy Themes. इस प्लगइन को आपको इंस्टॉल और एक्टिवेट कर लेना है। ये प्लगइन आपके व्हाट्सएप को इंटीग्रेट करने में हेल्प करेगा। यहाँ पे इसे हम एक्टिवेट कर लेते हैं। ओके, हमने ऑलरेडी इंस्टॉल एक्टिवेट कर लिया है। लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखोगे एक नया ऑप्शन मिल गया, क्लिक टू चैट। इस पर आप क्लिक टू चैट पे क्लिक करो पहले तो, तो इसका सेटिंग पेज ओपन हो जाएगा। Okay, it's loading up right now. ठीक है, ये आ गया। अब कंट्री कंट्री कोड वाले बॉक्स में आपको अपना कंट्री कोड एंटर करना है। वी आर फ्रॉम इंडिया, तो हम यहाँ पे नाइन वन एंटर करेंगे जो हमारा कंट्री कोड है। और दूसरे वाले बॉक्स में आप अपना व्हाट्सएप नंबर एंटर कर दो, just like seven triple zero four five O four eight one या जो भी आपका व्हाट्सएप नंबर है। इतना ही करना होता है। आउटर सेक्शन में क्लिक करो। बाकी आपको सिंपली यहाँ पे एक ऑप्शन और सेलेक्ट करना होगा, वेब व्हाट्सएप। इसे भी आप इनेबल कर दो। इससे मतलब क्या होता है, अगर आपको मालूम होगा तो व्हाट्सएप के दो वर्जन हैं। एक तो मोबाइल में जो आपके पास ऑलरेडी व्हाट्सएप का ऐप इंस्टॉल्ड है, आप उससे चैटिंग कर सकते हो। दूसरा, अभी लास्ट एक या दो साल से व्हाट्सएप वेब आ गया है, यानी आप व्हाट्सएप को डेस्कटॉप या लैपटॉप पे भी लॉगिन कर सकते हो। तो ये वही ऑप्शन है, वेब व्हाट्सएप। अब इसका मतलब क्या हुआ, हमने इसको इनेबल कर दिया, दैट इज़ द रीज़न अब जब भी कोई यूज़र व्हाट्सएप लिंक पे क्लिक करेगा, नो मैटर उसने हमारी वेबसाइट लैपटॉप पे ओपन की हुई है या मोबाइल फ़ोन पे, व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप का एप्लीकेशन डायरेक्टली उसके सामने ओपन हो जाएगा। अगर मोबाइल पे क्लिक करेगा वो तो मोबाइल वाला एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। अगर वो डेस्कटॉप या लैपटॉप पे क्लिक करेगा तो उस पर web WhatsApp web version load हो जाएगा। ठीक है, दोनों वर्जन यहाँ पे काम करते हैं। इसके बाद आपको सेव चेंजेस से बस क्लिक कर देना होता है, दैट्स इट. इसके अलावा और कुछ भी नहीं करना है। व्हाट्सएप इंटीग्रेट हो चुका है। Now let's refresh our home page. देखो बॉटम राइट कॉर्नर में आ गया व्हाट्सएप वेब। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे देखिए व्हाट्सएप वेब लोड होने लग गया। ठीक है, फिलहाल मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो इसी तरह से आप व्हाट्सएप चैट को भी इंटीग्रेट कर सकते हो and it's really interesting. So I hope कि आज हमने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं। ये पाँच छः पॉइंट्स जितने भी थे आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। और रवि और प्रिया जिस तरह से आप लोग कर रहे हो उसी तरह से अदर स्टूडेंट्स हैं उनको भी मैं रेकमेंड करूंगा, सजेशन दूंगा कि स्टेप लेना सीखो, सिर्फ देखो मत, प्रैक्टिस करो। ये चीज़ वाकई लाइफ को चेंज कर कर देती है। और इतना पैसा छापोगे ना, मतलब आप ये समझ लो घर बैठ करके आप बहुत ईजी लाइफ जी सकते हो, एकदम फ्री लाइफ। पैसा भी कमाओगे और पैसा कमाने के, सॉरी, पैसे को उड़ाने के लिए, आप ये कह लो पैसा खर्च करने के लिए आपके पास टाइम भी रहेगा। ठीक है, सिर्फ यही नहीं है कि आप नौ से पाँच बैठ गए पैसा कमाने के लिए और आपके पास खर्च करने का टाइम ही नहीं है, घूमने फिरने का टाइम नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। WordPress और फ्रीलांसिंग की हेल्प से आपको ये फ्रीडम मिल जाती है कि आप अपने टाइम के हिसाब से काम करो, अच्छे खासे डॉलर्स में पैसे कमाओ और उसके बाद आप फ्री टाइम में कभी भी कहीं पे भी घूम सकते हो। और काम करने के लिए तो आपसे अपना लैपटॉप अपने साथ ले जाओ, हॉलीडेज़ पे हो तो भी आप एक दो घंटे काम कर लो, है ना। तो इट्स रियली अमेजिंग. मैं ऐसे ही करता हूँ फिलहाल।
अब हम देखते हैं कल की क्लास में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो मैं एक बार मैं डेस्कटॉप ओपन कर लेता हूँ यहाँ से। ओके, क्लास करिकुलम 4 आपके सामने देखिए, क्लास करिकुलम 4 ये है। तो कल की क्लास में हम बेसिकली क्या-क्या सीखने वाले हैं वो आप यहाँ पे देख लो। एक बार मैं फ़ॉन्ट को इंक्रीज़ कर लेता हूँ। कल की क्लास में हम क्रिएट करेंगे अपनी वेबसाइट का बैकअप। ये कुछ एडमिन लेवल की चीज़ें हैं जो आपको नेक्स्ट क्लास में मैं समझाने वाला हूँ। जब आप किसी क्लाइंट की वेबसाइट पे काम करोगे, वेबसाइट बनाना भी इंटरेस्टिंग चीज़ है, बट इश्यूज़ को रिजॉल्व करना उससे भी ज़्यादा कला का काम है, ठीक है। तो आपको कलाकार बनना है WordPress का। तो मैं आपको कल की क्लास में बताऊंगा कि हम बैकअप कैसे क्रिएट करते हैं अपनी WordPress वेबसाइट का। उसके बाद create a popup on button click, यानी किसी भी बटन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाती है। वो पॉपअप विंडो हम कैसे क्रिएट करते हैं ये मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद change admin URL. Change admin URL basically क्या चीज़ है वो समझा देता हूं मैं आपको। जब आप WordPress में लॉगिन करते हो तो उस केस में हमेशा आपको फॉरवर्ड स्लैश के बाद डब्ल्यू पी माइनस एडमिन लगाना होता है, है ना। हर एक वेबसाइट का डिफ़ॉल्ट लॉगिन यूआरएल यही होता है। बट अगर हैकर को ये चीज़ मालूम चल जाए तो ऑब्वियस सी बात है एक सिक्योरिटी लेवल आपका ब्रेक हो जाता है। हैकर आपके एडमिन पेज तक पहुंच सकता है, भले यूज़र नेम पासवर्ड उसको नहीं मालूम है, बट लॉगिन पेज पे तो आ गया ना वो। यानी कि हम इस यूआरएल को ही चेंज कर देंगे, डब्ल्यू पी माइनस एडमिन की जगह हम कुछ और लगाएंगे यहाँ पे, लाइक कोई भी टेक्स्ट वगैरह ऐड कर सकते हैं जो नॉर्मली सारे यूज़र्स को ना पता चले। तो इसे हम कहते हैं एडमिन यूआरएल को चेंज करना। तो ये मैं आपको बताऊंगा। इसके बाद सेट अंडर कंस्ट्रक्शन पेज, जैसे आपने बहुत सारी वेबसाइट पे देखा होगा कमिंग सून पेज लगा होता है, या ऐसा लगा होता है वेबसाइट अंडर कंस्ट्रक्शन, है ना। तो इस टाइप का पेज हम कैसे लगाते हैं वो मैं आपको कल बताने वाला हूँ। इसके बाद ऑप्टिमाइज इमेजेस, यानी कि इमेजेस जो होती हैं उनका साइज़ कई बार बहुत ज़्यादा होता है, कई बार चार पाँच के बी की भी इमेज होती है, कई बार पाँच सौ एम बी की भी होती है, कई बार वो वही इमेज लाइक you know एक दो जी बी की भी पहुंच जाती है। तो जितना कम साइज़ होगा किसी भी इमेज का, आपकी WordPress वेबसाइट उतना ही फास्ट लोड होगी। तो मैं आपको बताऊंगा कि हम कैसे अपनी इमेज को ऑप्टिमाइज़ करते हैं, यानी इमेज का साइज़ कम हो जाएगा बट क्वालिटी उतनी ही रहेगी। साइज़ का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि 900 बाई 200 पिक्सल है अगर, तो वो कम होकर के 200 बाई 200 पिक्सल हो जाएगी, ऐसा नहीं है, वो डायमेंशन होता है। हम यहाँ पे साइज़ की बात कर रहे हैं एमबी या जीबी वाले साइज़ की, ठीक है। तो वो साइज़ कैसे कम करते हैं विदाउट लूजिंग द क्वालिटी, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट, हम अपनी WordPress वेबसाइट की स्पीड को कैसे इंक्रीज़ करेंगे with the help of a cache plugin. Cache basically एक मैकेनिज्म होता है जिसकी हेल्प से आपकी WordPress वेबसाइट यूज़र के एंड पे बहुत फास्ट लोड होती है। तो ये पांचों छः चीज़ें मैं आपको कल बताने वाला हूँ। नेक्स्ट क्लास भी आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है, कुछ एडमिन लेवल की चीज़ें हम सीखेंगे।
और फ़िलहाल आपको जितने भी क्वेश्चंस या क्वेरीज अभी तक हैं, जितना हमने काम कर लिया है, तो आप मुझे डायरेक्टली चैट बॉक्स में टाइप कर दीजिए, मेरी टीम आपको रिस्पॉन्ड करेगी, या फिर आप डायरेक्टली मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो या कॉल कर सकते हो। एक चीज़ और, कई बार ऐसा होता है भाई कि मेरा नंबर तो एक ही है ना, मोबाइल फ़ोन नंबर, उस पर जब आप कॉल करोगे तो हो सकता है आपको वेटिंग आ रही हो, तो इसका मतलब कोई और स्टूडेंट पहले से मुझसे बात कर रहा है, तो आपको इरिटेट नहीं होना है, आप बार बार कॉल कीजिए, किसी ना किसी टाइम तो मैं आपका कॉल पिक कर ही लूँगा, ठीक है। सपोर्ट आपको अच्छा मिलेगा, so don't worry about that. बस प्रैक्टिस करते रहिए, खुद का सेल्फ डेवलपमेंट कीजिए, जितना आप लर्न करोगे उतना ही आप अर्न करोगे, ठीक है। So till then have a good day और आराम कीजिए, थोड़ा बहुत रिमाइंड कीजिएगा जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, और मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Alright, thank you so much and have a wonderful day.